आप धर्वेंदर और हिमामाली वाली बात ही खत्म होगा जब तो यहाँ बाबु भाईया आगया आपका देखिए जो हेरा फेरी पिक्चर में बाबु भाईया ने बोला ना रामी तो गई तो मैं आपके चार्ट्स का भेद बताता हूँ यह जो RSI इंडिकेटर हम नीचे प् बिना अदुरा है राजा जिद करके ऊपर सरकने की कोशिश करता जा रहा राणी चलने को ही तैयार नीचे के तरफ लोवर टॉपस बना रही है बिना मुमेंटम का बजार ना तो नीचे ना ऊपर सस्टेन हो सकता है तो जब यहां मुमेंटम खतब हो गया हमने निफ्टी औ तो अंतिम तुक चुनने के उसकी तरफ चलना उगा ट्राएंगर के बीच में बिलکूल शान्त रहिए और आज निफ्टी कि महभूबा ने बेर्स का हथ थांग दिया है तो हमने यहां पे निफ्टी को शॉट कर दिया आज सवेरे और इंट्राडे में रिबाउंड वापस मार सकता है 18,820 के उपर अगर बंद हो जाएगा तो हम शॉट काट लेंगे फिर देखेंगे कौन सा नया पैटन बन रहा है पर अगर मैं लार्जर पैटन पर जाओं और थोड़ा से रंगीन भशा में कहने की अनुमती हो जिससे लोगों को याद रहे तो जो इनिशियल रैली थी ना यह हम अपने सब्सक्राइबर्स के साथ अपने क्लाइंट्स के साथ इस भशा में बात करते हैं कि गधे के पाउं इसको टुकडे टुकडे में खेलना होगा जो शौट आग सवेरे की उसका सौधा बढ़ाया जाएगा अठारा चेसों के नीचे जाने पर अठारा पचास पर हो सकता है एक बार रीबाउंड बने फिर उसके बाद आपको यह सतरह आजार चेसों के लेवल को संभालना होगा तो यह अगले तीन-चार महिने का कारेक्राम है वो अपसे हर मंगलवार को उस बारे में बात हो जाएगी और अगर मैं बैंक निफ्टी को टच करूँ यह देखिए वीकली चार्ट पर और इसको भी टेकनिकल एनलिसिस और स्टॉक्स अफ कमोडिटीज मैगजीन में दस साल पहले मैंने पैटर्न पड़ा था यह डवल टॉप में इसको पापा टॉप और मम्मी टॉप आप कहेंगे पापा जब नाराज हुए तो बैंक निफ्टी यहां तक आई और मम्मी जब नाराज हो रही है ना यह बैंक निफ्टी नीचे 30,000 तक आ जाएगी देखिए को हिसाब से देखिए वापस 44,200 तक कभी यह मार्केट जा सकती है बैंक निफ्टी के उसमें कोई शक नहीं है उतनी जगह रखके चलिए पर बैंक निफ्टी में एक भी स्टॉक अब नहीं बचा है जो शॉट सेल के योग्य नहीं है HDFC कोटक औरे लुड़क चुके थे जो भी जो भी थोड़ी सी मस्ती एक्सिस बैंक कर इंडिसिंट करें थे नमें स्ट्रॉंग सेल सिगनल आ गया इस भी आई अल्रेडी लोड़का पड़ा आई से लोड़क गया बैंक निफ्टी को बचाएगा को जो बाबु भाईया ने कहा ने रानी तो गई तो बैंक जैसा स्टॉक जो दोनों इंडेक्स में यह सब 25-35-30% घटने के लिए तयार है तो बहुत ज्यादा सेफ मार्केट ऊपर तक आता चला गया था इंडिविजुवल स्टॉक्स में बड़े करेक्शन आएंगे इंडेक्स से कैवरेज उसमें नियूनितम आएगा और एक देख जाता हूं और हम दूसरे स्टॉक्स में घुज गए यह रूपी डॉलर की चार्ट को देखिए एवी सीडी ट्राइंगल जो पैटर्न है यहां से यह आप इसे डेली वी में आप देखिए रूपी की चार्ट को यह रूपी अगर जिस दिन 82 के उपर गया है सीधा 85-86 हो जा रहे हैं कि महबूबा ने बेस का हाथ थाम लिया है एक स्पेस जो की बहुत चला इस पूरे मूव में अपरिल मई जून में वोता आटो आटो पर आपका वियू क्या है एक अच्छा पैसा बनाने के बाद स्टॉक्स में क्या करना चाहिए इस पर टाटा मोटर्स को छोड़ में बहुत ज्यादा नीचे का करेक्शन आने वाला है अच्छा सुशील जी वैसे इंडिया में बिटकॉइन को लेकर काफी रेगुलेशन और यह बहुत अच्छी बात है क्योंकि हमारे रेगुलेटर्स ने अच्छा काम किया है कि उसको लेकर एक जो भूले-भाले निवे में तो यहां पर आपके साथ तो टीवी पर नहीं बात होती थी तो हमने ट्विटर पिसके दस मिनिट का बड़ा वीडियो बनाके डाला था कि अगली चाल में लाख डालर का भाव आ रहा है उसमें एक पहला चिरण यह कंप्लीट हो गया और यह बिल्कुल घोड़े के पास बावन हजार तक चल जाएगा तो इस बिटकॉइन से हम जो शेरबजार वालों को क्या जोड़ना चाहिए कि रिस्क आफ नहीं हुआ है संसार में संसार में एक एड़्जस्मेंट चल रहा है बिटकॉइन क्लियर कट प्रूफ अफ रिस्क ऑन है रिस्क ऑन अलग- तो आने वाले समय में यह 15-20 परसेंट अगर इंडेक्स घट भी गया तो यह दोनों हाथ से शेरों को दबोच के लेने का अवसर होगा संसार में रिस्क ऑन बिल्कुल है और अच्छे शेरों को खोजिए निफ्टी बैंक निफ्टी का जो यह खेल है बहुत लिमिटेड लो बता दें कि मनी कंट्रूल पर दिये गए विचार, एक्सपर्ट के अपने नीजी विचार होते हैं, वेबसाइड या मैनेजमेंट इसके लिए उतरदाई नहीं है यूजर्स को मनी कंट्रूल की सलहा है कि कोई भी इनिफेशन इंडला लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलहा ले